मिथुन राशि वालों, जय महाकाल। महाकाल आपकी रक्षा करे। महादेव का आशीर्वाद सदा आप पर बना रहे। महादेव के आशीर्वाद से आपका भाग्य उदय हो, जीवन में सुख समृद्धि सौभाग्य बढ़े, आपका कल्याण हो। मिथुन राशि वालों, बुधवार का दिन 18 मई, सिद्ध योग, ज्येष्ठा नक्षत्र, सुबह आठ बजकर दस मिनट तक बुध और मंगल का प्रभाव, उसके बाद मूल नक्षत्र का उदय होगा, केतु और बृहस्पति का प्रभाव। आज आपकी कुंडली में सिद्ध योग में बुध, केतु, बृहस्पति का प्रभाव, राहु की छाया, शुक्र और शनि की दृष्टि है। आज का दिन आपके लिए बड़ी तरक्की लेकर आया है। जिंदगी बदलती है, भाग्य बदलता है, जीवन में सुख मिलता है, किस्मत चमकती है, सफलता और कामयाबी प्राप्त होती है। अगर जीवन में ग्रहों की दशा शुभ हो तो हर बाधा समाप्त हो जाती है और आपके जीवन में बड़ी तरक्की का योग बनता है। मिथुन राशि वालों के जीवन में कुछ ऐसा ही योग दिखाई दे रहा है। बड़े परिवर्तन का संकेत है कि आज सिद्ध योग में आपकी कुंडली में बुध, केतु, बृहस्पति का प्रभाव शुभ है, क्योंकि बृहस्पति मंगल और शुक्र के साथ आपकी कुंडली के कर्म स्थान में गोचर कर रहा है। चंद्रमा की स्थिति आपकी कुंडली के सप्तम भाव में, भाग्य स्थान में शनि बैठा है और पंचम भाव में केतु का गोचर है। लाभ स्थान में राहु का गोचर और द्वादश भाव में सूर्य बुध का गोचर। जब ऐसा योग होता है तो आपके जीवन में खुशियां बढ़ने लगती है, आपके जीवन में सफलता कामयाबी की प्राप्ति होती है, आपके जीवन में सुख धन प्राप्त होता है, आपके जीवन की परेशानियों का अंत होने लगता है और एक नई शुरुआत, जबरदस्त तरक्की और कामयाबी लेकर आपके जीवन को आगे बढ़ाता है। ये समय सफलता के लिए शुभ है, ये समय तरक्की के लिए शुभ है। आपके जीवन में हर इच्छा आप पूरी कर सकते हैं, क्योंकि आज ऊर्जा, महत्वाकांक्षा और सुख आपके जीवन में बढ़ेगा। जोश, उत्साह, उमंग से अपने काम को करते जाएं तो जीवन में बड़ी तरक्की, उन्नति होगी। आज कार्य में सफलता, कुछ नया करने की कोशिश करें तो आपको अच्छा परिणाम देखने को मिलेगा। आज आपकी कुंडली में सुख सौभाग्य की वृद्धि होगी। आज आपके जीवन में बहुत सारे लाभ होंगे, क्योंकि आज सिद्ध योग है। सिद्ध योग में आपके कार्य क्षेत्र में आप उन्नति प्राप्त करते हैं, आपकी समस्याओं का समाधान होता है, आपकी रुकावटें खत्म होती है और आपके जीवन में धन वैभव का सुख प्राप्त होता है।
आज आपकी कुंडली में बुध केतु बृहस्पति का प्रभाव सिद्ध योग में आपके सपनों को साकार करेगा, लाभ, सुख, खुशी और सफलता का योग बनाएगा। मिथुन राशि वालों, विस्तार से राशिफल जानने से पहले चलिए जानते हैं आज का शुभ मुहूर्त, ग्रहों की दशा, आज का पंचांग। बुधवार 18 मई, ज्येष्ठ माह कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि, सिद्ध योग, ज्येष्ठा नक्षत्र, बुध मंगल का प्रभाव सुबह आठ बजकर दस मिनट तक, उसके बाद मूल नक्षत्र का केतु और बृहस्पति। आज का दिन मिथुन राशि वालों के लिए राहु के कारण बड़ी सफलता का योग बनेगा, जबकि शनि आपके भाग्य को चमकाएगा और कर्म स्थान में बैठा बृहस्पति, मंगल और शुक्र की स्थिति आपके जीवन में कोई बड़ी खुशखबरी, सफलता और सुख लेकर आएगा। आज आपके जीवन के कई क्षेत्रों में आप सफल होंगे। आज अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे, सफलता की बुलंदी को भी आज आप छू सकते हैं, क्योंकि जो भी करेंगे अपनी ताकत से करेंगे, जो आपके जीवन में कामयाबी, तरक्की और सुख देगा। भाग्य की बुलंदी पर जीवन का सुख आप प्राप्त करेंगे। आज दिन आपके लिए शुभ है। आज आपके लिए शुभ समाचार की प्राप्ति, धन की वृद्धि। आज का दिन तरक्की, उन्नति, समृद्धि, सफलता के लिए शुभ है, क्योंकि आज आपके जीवन की दुख, बाधा, परेशानी से मुक्ति मिलने वाली है। आज का दिन तरक्की, उन्नति के लिए बड़ा शुभ है, क्योंकि सिद्ध योग में आपके कार्य सिद्ध होते हैं। सिद्ध योग में बड़ी सफलता मिलती है। आपके जीवन में लक्ष्य की प्राप्ति होती है। अपने जीवन में आप सुख समृद्धि का भोग करते हैं, कर्म करते हैं, तरक्की प्राप्त करते हैं। आपके लिए समय सुखद परिणाम लेकर आता है। आज का राहु काल बारह बजकर अठारह मिनट से दो बजे तक। राहु काल के दौरान किसी भी शुभ काम का श्री गणेश ना करें। उत्तर दिशा की तरफ से दिन की शुरुआत ना करें। आपके लिए लक्की कलर ग्रीन होगा, लक्की नंबर फाइव होगा। तो मिथुन राशि वालों के लिए बुध, केतु, बृहस्पति का प्रभाव, राहु की छाया, शुक्र और शनि की दृष्टि आपकी किस्मत को चमकाएगा, आपके जीवन में उन्नति का योग बनाएगा, जो सफलता देगा, सुख देगा, धन का लाभ आप प्राप्त करेंगे। महाकाल का दर्शन करें, महादेव की पूजा करें, आपके जीवन में आने वाली हर कष्ट बाधा खत्म होगी, आपके लिए उन्नति के रास्ते खुलेंगे, भाग्य में सुख और जीवन में समृद्धि और धन की प्राप्ति होगी। तो मिथुन राशि वालों, ग्रहों पर आधारित अपने राशिफल के लिए राशिफल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में किसी भी देवी देवता का नाम लिखें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे इसी राशिफल कार्यक्रम में। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दें। आपका दिन शुभ हो। जय महाकाल, जय महादेव। ओम नमः शिवाय।